Harak singh rawat, आप पहले कभी Congress में कभी BJP में, हालांकि आपका नाम हरक है, हरण करने वाला, तो क्या कभी BJP को हरण करके Congress में आ जाते हैं, Congress को हरण करके BJP में आ जाते हैं?
देखिए, मैं शुरू से भारतीय जनता पार्टी में था।
जी।
मैं विद्यार्थी परिषद से मैंने अपनी राजनीति 1980 में शुरू की
जी।
और भारतीय जनता पार्टी के विभिन्न पदों पर रहते हुए जिलाध्यक्ष रहा पार्टी का,
हम्म। जी।
राम जन्मभूमि आंदोलन में बहुत सक्रिय संयोजक था।
जी जी जी।
और नब्बे में, नाइन्टी वन में जब आ, मैं चुनाव लड़ा, 27 साल की उम्र थी
जी।
और मैंने Congress और तमाम लोगों को बुरी तरह से हरा कर विधानसभा में पहुंचा और पहली बार मैं मंत्री हो गया।
हम्म। जी। जी।
फिर जब उत्तराखंड का आंदोलन, फिर दूसरी बार जब 93 में चुनाव हुआ तो मैं फिर पौड़ी से चुनाव लड़ा भारतीय जनता पार्टी से और चुनाव जीत गया।
हम्म। जी।
जब राजनाथ सिंह जी गोमती नगर से लखनऊ से चुनाव हार गए थे तो मैं चुनाव जीता हूँ।
जी। हम्म। उस वक्त भी जीती आप।
हाँ, और राज्य निर्माण को लेकर उसमें मुलायम सिंह जी मुख्यमंत्री थे, मायावती की मिली जुली सरकार थी।
हम्म। हम्म। सरकार जी।
तो विधानसभा के अंदर राज्य को लेकर मैंने जो लड़ाई लड़ी है
हम्म।
और सड़कों पे लड़ी है, तो भारतीय जनता पार्टी छोड़ने का वही कारण बना कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व तो चाहता था
जी। हम्म। हम्म।
कि मैं राज्य की लड़ाई को भारतीय जनता पार्टी के बैनर पे लड़ूं, न कि कोई संयुक्त संघर्ष समिति का धरना हो रहा है, नौजवानों का धरना हो रहा है, उसमें ना जाऊं।
हम्म। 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 अच्छा।
और उसके कारण वो विवाद बढ़ता चला गया और मुझे भारतीय जनता पार्टी छोड़नी पड़ी और मैं उस समय किसी राजनीतिक दल में नहीं गया।
हम्म। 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 जी।
और राज्य निर्माण को लेकर मैंने दिल्ली में जंतर मंतर पर उन्नीस सौ चौरानवे में जो धरना दिया था, जब 2000 में राज्य बन गया, तो वो मेरा धरना राज्य निर्माण का जो धरना था जंतर मंतर पर, ढाई तीन सौ लोग वहीं रहते थे, वहीं सोते थे, उनका पोस्टल एड्रेस भी जंतर मंतर होता था।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। ठीक है। जी। हम्म। हम्म, हम्म।
मां के पेट से हम कांग्रेसी, BJP, यूकेडी या किसी दल के कार्यकर्ता के रूप में पैदा नहीं।
नहीं पैदा हुआ। हम्म, ठीक है।
पहली जिम्मेदारी हमारी अपनी दे, देवभूमि के लिए है, दूसरी जिम्मेदारी हमारी देश के लिए है और तीसरी जिम्मेदारी हमारी पार्टी के लिए।
हम्म। हम्म। ठीक बात है। पार्टी के लिए है।
तो इसलिए लोगों की सोच और मेरी सोच में इस मामले को लेकर अंतर।